Hello everyone, welcome to True IAS। दोस्तों, अब हम लोग ना मेवाड़ रीजन को डिस्कस करते हैं। हम लोग, आपको याद होगा कि रीजनल किंगडम्स को डिस्कस कर रहे थे, गुजरात की कहानी हम लोगों ने देख ली थी। एक मिनट पहले मेवाड़ पे यहाँ पर अगर आप इसको देखो, हाँ, वेस्टर्न इंडिया के कंटेक्स्ट में हम लोग तीन, अ, रीजनल किंगडम्स को डिस्कस कर रहे थे। एक आपका था गुजरात, दूसरा मालवा, ये दोनों तो हमने डिस्कस कर लिए। अब हमारा मेवाड़ रीजन रह गया, यानी कि राजपूताना किंगडम्स, राजस्थानी किंगडम्स। तो मेवाड़ जो है उस टाइम पर क्या था, राजस्थान में है, राजपूताना किंगडम है, लेकिन प्रॉपर जगह अगर हमें जाननी हो ये कौन से किंगडम की बात हो रही है, कौन से एम्पायर की बात हो रही है, तो वो है उदयपुर। राजस्थान में आशिमा बड़ी सारी जगह होती है ना श्रेया, आ, आपका बीकानेर है, जैसे जयपुर है, उदयपुर है, ये सारे अलग-अलग हैं। हम इनको कॉमनली बोल देते हैं कि राजस्थान के एरियाज हैं, राजस्थान के रीजन्स हैं। तो मेवाड़ किंगडम क्या है, उदयपुर किंगडम है। इसको ओरिजिनली बोला जाता था मेथपात। क्या बोला जाता था? मेथपात। और समय जैसे जैसे आगे बीता तो जो नाम था मेथपात वो आगे चलकर क्या बन गया, वो बन गया मेवाड़। तो मेवाड़ के नाम की कहानी समझ में आ गई। मेवाड़ उदयपुर किंगडम था, शुरू में नाम था मेथपात, वक्त जमाना आगे बीता, आगे चल चलकर नाम हो गया मेवाड़। ठीक है, जो रूलर्स थे मेवाड़ के वो एक टाइटल यूज करते थे महाराणा, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर या फिर कस्टोडियन। ये महाराजा या किंग टाइटल यूज नहीं करते थे, ये प्रॉपरली जो नॉर्दर्न इंडिया सेंट्रल इंडिया के रूलर्स थे वो यूज करते थे महाराजा या किंग जो टाइटल है। लेकिन मेवाड़ रीजन, राजपूताना या राजस्थानी जो रूलर्स थे वो क्या यूज करते थे, महाराणा। जैसे अगर हम बोले महाराणा प्रताप तो आ, इसका मतलब महाराणा उसका एक टाइटल है ना, ठीक है। तो as they believe themselves to be mere, merely custodians of Hindu civilization, मतलब ये अपने आप को एक, अ, हिंदू सिविलाइजेशन का धर्म रक्षक मानते थे या फिर काइंड ऑफ कस्टोडियन मानते थे, बॉडीगार्ड मानते थे। और ये चीज हमें इनके मंदिरों से भी देखने को मिलती है। In the temple of the lord Ekling, Ekling ji, मतलब जैसे हम लोग बोलते हैं ना शिवजी, शिवजी के साथ एसोसिएटेड है शिवलिंग, तो ये एकलिंग जी। अगर आप लोगों ने पद्मावत मूवी देखी हो, कोई भी वॉर इनिशिएट करने से पहले जो, आ, राजा रावल रतन सिंह का रोल जिसने निभाया है शाहिद कपूर ने, हमें उसका एक, आ, कमांडर इन चीफ होता है आर्मी का, गोरा सिंह, है ना, आपने उस मूवी में देखा होगा। तो जब भी वो कोई वॉर इनिशिएट करता है ना, वो कहता है जय एकलिंग जी की।
कभी अगर आप ध्यान से सुनना उसको, वो कहता है जय एकलिंग जी की। तो एकलिंग क्या है? शिवलिंग को ही कहा जाता है, a manifestation of Lord Shiva who was also called as Medpateshwar, यानी कि lord of Medpat, lord of Mewar. अब क्योंकि शिवलिंग के तौर पर या शिवजी के तौर पर नाम यूज यहां पर एकलिंग करा जा रहा है, और उस मूवी के अंदर भी जो आपको दिखाया गया है वो चित्तौड़ दिखाया गया है, मेवाड़ दिखाया गया है, राजा रावल रतन सिंह उसी का रूलर होता है, वो भी राजपूताना है, वो भी राजस्थान की कहानी है, तो इसलिए हम लोग भी मेवाड़ की कहानी पढ़ रहे हैं। इसलिए मैं आपको वो कनेक्शन बता रहा हूं कि उस मूवी के अंदर गोरा सिंह यूज करता है वर्ड जय एकलिंग जी की, ठीक है, यानी कि शिव जी की जय। तो मेवाड़ का जो राइज होना शुरू होता है वो 15वीं शताब्दी में शुरू होता है, और ये एक मुख्य कारण बनता है कि नॉर्दर्न इंडिया में एक पॉलिटिकल राइज राजपूताना किंगडम की भी स्टार्ट होती है। जो पावर थी राजपूताना की, चौहान्स की, ठीक है, वो खत्म हो जाती है with the conquest of Ranthambore by Alauddin Khilji. Chauhans के बारे में हमने पढ़ा था अगर आपको याद हो प्रीवियस दो तीन चैप्टर्स में, ठीक है। तो चौहान राजाओं की जो ताकत थी, जो कि राजपूताना सिंबल थे, उनकी ताकत खत्म हो जाती है जैसे ही अलाउद्दीन खिलजी रणथंभौर पे कब्जा कर लेता है। <coughs> तो after being overrun by the armies of Alauddin Khilji, Mewar जो है वो उतना ज्यादा पावरफुल नहीं रह जाता, मतलब अपने आप में सक्षम नहीं रह जाता, क्योंकि अब वो खिलजी सल्तनत की, खिलजी डायनेस्टी की छत्र छाया में आ गया, दिल्ली सल्तनत की छत्र छाया में आ गया। उसके बाद 1335 में क्या होता है, राणा हमीरा, एक minute, Rana Hammira establish the second Guhila dynasty of Chittor, ठीक है, and became and also became the progenitor of the Sisodia clan, यानी कि सबसे बड़ा बेटा था तो ये गद्दी पर आके बैठ गया। अब ब्रांच ऑफ घिलोट क्लैन, अब इसको चाहे आप गोलिया कह लो या घिलोट कह लो, ठीक है। To which every succeeded Maharana of Mewar. अब ये महाराणा वाली जो बात है, यानी कि prime minister custody of Mewar had belong. ये पहला ऐसा रूलर था जिसने टाइटल स्टार्ट करा राणा का, ठीक है। इससे पहले लोग क्या यूज कर रहे थे, Maharana. And he also build the Annapurna Mata temple. अच्छा, अन्नपूर्णा जो माँ होती है ना, ऐसा माना जाता है हिंदू परंपरा के अनुसार, ये विश्वास करा जाता है कि ये आपके किचन के अंदर निवास करती हैं। आपके घर में जो खाना पीना या जो खाने पीने की जो बरकत होती है कि आप निवाले खा पा रहे हो, खाने पीने की कमी नहीं है, किचन में आपकी प्रॉस्पेरिटी बहुत ज़्यादा है, तो हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार ये माँ अन्नपूर्णा की कृपा से होता है। मैं एक लिंक और बताता हूं आपको, जो लॉर्ड जगन्नाथ जी का जो टेम्पल है ना पुरी के अंदर, वहां पे एक ना चावल के भात होता है, जो कि आपने कई बार सुना होगा, बिस्मे मुझे कहता है कि सर आपका प्रसाद मुझे भेजना, आप अपना एड्रेस भेज दो मुझे ज़रा, है ना, पार्सल करवाना है, तो वो मुझे सूखे चावल का वहां पर प्रसाद भेजता है। तो आशिमा उसमें एक ना विश्वास करा जाता है श्रेया, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कि हमारी शादी है, अब उसमें खाना बन रहा है और यार एक लगता है ना कि कितने मेहमान आएंगे और खाना खत्म ना हो जाए या पता नहीं क्या हो जाए, तो ऐसा विश्वास करा जाता है कि जगन्नाथ जी का नाम लेकर और अन्नपूर्णा माँ का आशीर्वाद लेकर वो जो लॉर्ड जगन्नाथ के जो पुरी के अंदर जो चावल जो मिलते हैं, मतलब वो बहुत सारे मिलते हैं, उसका एक दाना खाने के आप बर्तन में हर एक पात्र में मिला दो तो बारातियों को कभी भी या जो रिश्तेदार आएंगे, जो शादी में जितने भी मेहमान आए हैं, उनको खाने की कमी नहीं होगी, खाना एक्स्ट्रा ही बचेगा, कम नहीं पड़ेगा, ये विश्वास करा जाता है। और अगर आप लोग जानते हो या नहीं जानते हो मुझे नहीं पता, हमेशा जो बावर्ची होगा ना आपकी शादी में, तो वो हमेशा रिक्वेस्ट करेगा आपकी मम्मी से या पापा से कि अगर भाई साहब जगन्नाथ के चावल का कहीं इंतजाम हो सकता है ना, तो आप एक दो दाने हर एक खाने के पात्र में डलवा दो, तो बारातियों को कमी नहीं होगी खाने की। ठीक है, ये छोटी सी मैंने हिंदू परंपरा की आपको बात बताई। अ, मैं पहले अन्नपूर्णा माता का टेम्पल दिखाता हूं आपको, चित्तौड़गढ़, ये इनका मंदिर यहां पर देखो, इधर राजस्थान के अंदर चित्तौड़ में, उदयपुर में, ठीक है। और मां अन्नपूर्णा अंदर जो मूर्ति बनी हुई है ये वो, ठीक है, एंट्रेंस ये, ठीक है, समझ गए ये वाली चीज। तो which is located in the Chittorgarh fort in Rajasthan, मतलब चित्तौड़गढ़ किले में ही है, इसलिए आपको यहाँ पर देखो देखने को मिल रहा है बार बार। देखो अन्नपूर्णा मा, अन्नपूर्णा, अ, माता का मंदिर एट चित्तौड़गढ़ फोर्ट, ये रहा, ठीक है। इसका एक एरियल व्यू दिख जाए, हम्म, यहाँ पर सही है, परफेक्ट पिक्चर। इधर ये पूरा का पूरा किला है, इस किले के अंदर ये मंदिर बना हुआ है, चि-, अ, ये अन्नपूर्णा माता जी का, ठीक है। तो after assassination of Rana Hammira, ये जो गद्दी पर आया था राणा हमीरा, ठीक है, इसने ही ये सेकंड गुलिया डायनेस्टी जो है इस्टेब्लिश कर, करी थी, ठीक है, गिलोट कह लो या फिर ग-, गुलिया कह लो।
इसका हो जाता है मर्डर, ठीक है। तो after the assassination of Rana Hammira's grandson, assassination of Rana Hammira's grandson, अच्छा इसका मर्डर होता है महाराणा मुकाल का। फिर इसका जो बेटा होता है राणा कुंभ, ये गद्दी पर बैठता है मेवाड़ की 1433 सी में। तो राणा कुंभ के बारे में हम जानते हैं, राणा हमीरा की कहानी और इसके पोते की कहानी जो था महाराणा मुकाल, इसकी तो खत्म हो जाती है। इसका जो बेटा होता है राणा कुंभ, वो गद्दी पर आता है 1433 सीई में, ठीक है। अब हमें सी वगैरह बार बार बोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये तो अब एडी शुरू हो ही गया, तो जैसे अगर हम 2023 आप बोलेंगे तो 2023 सीई तो नहीं बोलेंगे ना, तो लेकिन फिर भी लिखा होता है, मैं इसलिए बोल देता हूँ। राणा कुंभ, राणा कुंभ या इसका जो दूसरा नाम था कुंभकर्ण सिंह, ठीक है, Kumbhakarna Singh. He raised Mewar to the status of power, जिसको जाना गया, आसपास के रूलर्स ने रिकॉग्नाइज करा कि मेवाड़ एक अच्छा किंगडम है, पावरफुल किंगडम है, पावरफुल एम्पायर है। और जो वो बिल्कुल उसकी पावर जो ऑब्सक्योर होकर रह गई थी, स्पेशली राणा हमीर के स्टेप डाउन करने के बाद, मतलब खुद से गद्दी छोड़कर नहीं गया था लेकिन बूढ़ा हो गया था तो वो चला गया, उसके बाद महाराणा मुकाल की मृत्यु के बाद तो बिल्कुल ही जो मेवाड़ किंगडम जो साइडलाइन होकर रह गया था उसको दोबारा उस ऑब्स्क्योरिटी से निकालकर दोबारा पावरफुल बनाने का जो काम करा वो राणा कुंभ ने करा है, जिसका नाम था कुंभकर्ण सिंह, कुंभकर्ण सिंह इसने करा। ये एक बहुत ही टैलेंटेड मिलिट्री कमांडर था, एक रूलर था, who made his mark in the political as well as the cultural field. राजनीतिक क्षेत्र में और कल्चर के क्षेत्र में इसने काफी अपना योगदान दिखाया है मेवाड़ रीजन में, उदयपुर रीजन में, उदयपुर किंगडम के लिए, ठीक है। बहुत सोच समझकर ध्यान से अप, इसने अपनी पोजीशन को कंसोलिडेट करा और इसने डिप्लोमेटिक स्किल्स का भी यूज करा। तो साम दाम दंड भेद कर कर इसने एक्सपेंशनिज्म की पॉलिसी को ना अपनाते हुए सबसे पहले कंसोलिडेशन की पॉलिसी पॉलिसी अपनाई एंड इंटरनल राइवल्स को हराया इसने, ठीक है। तो राणा कुंभ ने क्या करा, he conquered states like Bundi, Kota, Chatsu, Malpura, Amber and Dungarpur. Majority of ये जो स्टेट्स थी उन्होंने राणा कुंभ की छत्र छाया को एक्सेप्ट करा और उसके पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के अंतर्गत वो आए। इसने इसके बाद कब्जा करना शुरू करा on the regions like Sambhar, Didwana, Mandore, Nagaur, Ranthambore, Sirohi, Gajran, Ajmer, Mandalgarh, Abu, Toda etcetera to his kingdom, ठीक है। इसने सब रीजन्स को मिक्स कर लिया अपने किंगडम के अंदर। तो आप देख सकते हो ध्यान से सोच सोच समझकर इसने कैसे अपनी पोजीशन को कंसोलिडेट कंसोलिडेट करा, हल्का सा एक्सपेंशन एक्सपेंशनिज्म, फिर कंसोलिडेशन, फिर एक्सपेंशनिज्म, फिर कंसोलिडेशन। राणा कुंभ और जो सुल्तान महमूद खलजी जो थे मालवा रीजन के, ठीक है, इनकी आपस में लड़ाई होती रहती थी, जैसा कि हम पढ़ भी रहे थे मालवा रीजन में महमूद खलजी के बारे में। राणा कुंभ जो है, he had given shelter to a rival of Mahmud Khalji, उसके दुश्मन को इसने पनाह दी थी और उसको मालवा रीजन में सुल्तान बनाने की कोशिश भी करी थी। हालांकि मैंने आपको बताया था महमूद खलजी वाले जो लोग थे ये जो मालवा रीजन के अंदर, ये सुल्तान टाइटल यूज नहीं करते थे, आप समझ जाओ, रूलर बनाने की कोशिश करी थी, महमूद खलजी को उसकी सत्ता से उखाड़ने की कोशिश करी थी। बदले में महमूद खलजी ने क्या करा, he gave shelter and active encouragement to some of the rivals of Rana Kumbha. तुम मेरे शत्रुओं को पनाह दे रहे हो, ठीक है, मैं तुम्हारे शत्रुओं को पनाह दूंगा। जैसे राणा कुंभ का जो भाई था मोकल, ठीक है, वो खुद इसके खिलाफ था, उसको इसने पनाह दी थी। जैसा कि अभी हमने देखा, राइटर आपसे कह रहे हैं कि राणा कुंभ और महमूद जो ख-, महमूद खलजी जो है ये आपस में लड़ते थे and interestingly both sides claim victory. Kumbh जो है हमने पढ़ा भी था जब हम लोग मेवाड़ रीजन के बारे में पढ़ रहे थे, आ, within the context of Mahmud Khalji. तो Kumbh erected a victory tower at Chittor. उसको लगा कि मैं विजेता हूं, जितने भी कॉन्क्वेस्ट मैं करता हूं, जितनी भी मेरी भिड़प होती है, आ, महमूद खलजी और उसकी फोर्सेस के साथ। He also consolidated the fortification of Chittor and constructed a road running through it seven doors. अब जो राणा कुंभ जो था, it is rather admirable of Rana Kumbh that although he was sorely pressed from all sides, हर जगह से उसके ऊपर दबाव था, he was largely able to maintain his position in Mewar. जो कुंभलगढ़ का जो किला था इसको हर जगह से घेर लिया गया काफी बार बाय गुजराती फोर्सेस। महमूद खलजी जो था, he was able to raid as far inland as Ajmer and install his own governor. मतलब जो लड़ाई चल रही है इनकी वो कंटिन्यू है और महमूद खलजी जो है वो इसके एरिया में अजमेर तक घुस गया था और अपना गवर्नर उसने इंस्टॉल करवा दिया था मे-, अ, अजमेर रीजन में। तो राणा जो है he was able to repulse these attacks and retain possession of most of his conquest with the exception of some of the outlying area such as Ranthambore. कुछ एरियाज उसके हाथ से चले गए थे, इतनी ज्यादा इसने विजेता प्राप्त करी ना, इतने सारे एरियाज को इसने छीना है। कुछ एरियाज लाइक रणथंभौर जैसे एरियाज चले गए थे, लेकिन बाकी एरियाज पर उसने कब्जा करने नहीं दिया महमूद खलजी को, जो कि मालवा रीजन से था। और महमूद खलजी का कुछ भी लेना देना नहीं है जलालुद्दीन खिलजी और अलाउद्दीन खिलजी के साथ, दोनों की दोनों बातें अलग हैं, ठीक है। ये, अ, मेवाड़, अ, सॉरी मालवा रीजन का एक, अ, सुल्तान है और अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी दिल्ली की सल्तनत के साथ, अ, एसोसिएट करते हैं अपने आप को, ठीक है। अगर हम लोग बात करें राणा कुंभ की या कुंभकर्ण सिंह की, एक ही नाम है। He was a great pattern of art and literature, ठीक है, और अच्छा गायक भी था, खुद भी एक अच्छा म्यूजिशियन था, बहुत अच्छा वीणा बजाता था। He was acclaimed, uh, uh, acclaimed as, इसको एक टाइटल दिया जाता है Sangeet Shiromani, and wrote an outstanding treatise on Indian music Sangeet Raj. इसने कुछ और भी वर्क्स जो थे वो लिखे, लाइक संगीत मीमांसा, संगीत रत्नाकर एंड Shudra Prabandha. He also patronized great scholars such as Mahesh And Atri the composers of the inscriptions of victory tower जो कि इसने बनवाया था जब भी ये महमूद खलजी को और उसकी फोर्सेस को हरा देता था। इसने बसंतपुर की जो सिटी है, जो उसका शहर है, उसको कंस्ट्रक्ट करवाया था। He built several inns, palaces, ponds, schools and temples, यानी कि एग्रीकल्चर से लेकर लोगों की सोशल लाइफ के साथ एसोसिएटेड जो भी चीजें हैं, स्कूल, तालाब, पैलेसेस, छोटे-छोटे रुकने की जगह यात्रियों की, कैनाल्स, डैम्स, ये सब कुछ इसने, और मंदिर, सब कुछ यहाँ पर इसने कंस्ट्रक्ट करवाया था। अपने किंगडम को डिफेंड करने के लिए इसने 5 किलों का निर्माण करवाया था। एक कुंभलगढ़ का किला, एक अचलगढ़ का किला, एक मदान का किला, एक कोलाना रीजन का किला और एक विराट किला। इसने इसके बाद बड़े सारे क्राफ्ट्समैन और स्कल्पचर्स को भी, अ, सपोर्ट दिया था, क्योंकि यहाँ पर किलो बनाने, किले बनाने का जो काम होता था, जो मंदिर बनाने का जो काम होता था, तालाब का जो निर्माण करवाया जाएगा, स्कूल का जो निर्माण करवाया जाएगा, इनके खुद के जो पैलेसेस बनेंगे उसके लिए नक्काशी करने के लिए, सुंदर सुंदर दीवारें बनाने के लिए, पिलर्स बनाने के लिए, इंस्क्रिप्शंस बनाने के लिए और पिलर्स पर कुछ ना कुछ लिखने के लिए ये बड़े सारे क्राफ्ट्समैन स्कल्पचर्स को पनाह देता था और उनको सपोर्ट करता था। हुआ क्या, बदकिस्मती से इसका मर्डर हो जाता है इसके खुद के बेटे के द्वारा, उदय के द्वारा। ठीक है, उदय जो है वो एक बेकाबू राजा था, बेकाबू प्रिंस था, जिसके अंदर राजा बनने की चाहत थी और उसको पता था कि सब कुछ अच्छा जा रहा है और मेरा बाप तो स्टेप डाउन करेगा नहीं। ठीक है, तो वो क्या करता है, राणा कुंभ या कुंभकर्ण सिंह जिसको बोला जा रहा है, इसका मर्डर कर देता है उदय। ठीक है, उदय सिंह। तो Uday was however ousted by, इसको, अ, गद्दी से निकाल के फेंक देता है महाराणा रायमल, जो कि छोटा बेटा था राणा कुंभ का, who was the younger son of Rana Kumbha, मतलब इसका छोटा भाई। Later one after another unfortunate long fratricidal conflict with his brothers, Rana Sanga जो है the son of Raimal, he became the rulers of Mewar, Mewar इसका बेटा नाम होता है इसका राणा संग। राणा संग 1508 टू 1528 सी, ओरिजिनली इसका नाम था संग्राम सिंह, ये पोता था राणा कुंभ का। ठीक है, काफी ज्यादा ब्रेव और फास्ट फिरोशियस रूलर माना जाता है, राजपूत रूलर माना जाता है, जिसने काफी सारे युद्ध लड़े। He was a man of indomitable spirit, यानी कि कभी भी किसी भी हार से, किसी भी ओकेशन से निराश नहीं होता था। ठीक है, and despite losing one arm, एक हाथ अपना खो चुका था, एक आँख अपनी खो चुका था और शरीर पर बहुत ज्यादा इसके चोटें थी इसने, लेकिन फिर भी बहादुरी के साथ सारे के सारे जो राजपूत स्टेट है राजस्थान में, उनके ऊपर इसने विजय प्राप्त करी थी। युद्ध लड़ते हुए ही एक बार की बात है, एक युद्ध में इसने अपना हाथ खो दिया था और दूसरे युद्ध में एक बार, एक बार की बात है, इसके आँख में ना तीर लग गया था। ठीक है, तो ये अंधा हो गया था एक आँख से। He was more of a visionary than a warrior, यानी कि लंबे समय के बारे में भी सोचता था, सिर्फ युद्ध करना इसकी नीति नहीं थी। गुज्जर प्रतिहार किंगडम के गिरने के बाद, गुज्जर प्रतिहार कहां पर रूल कर रहे थे जल्दी बताओ?
कहाँ के रूलर थे गुज्जर प्रतिहार? नॉर्दर्न इंडिया ना, राजस्थान, हाँ नॉर्दर्न इंडिया मतलब काइंड ऑफ, ठीक है, हरियाणा रीजन, वेरी गुड, शाबाश। थोड़ा सा नॉर्थ और, अ, श्रेया थोड़ा सा, थोड़ा हल्का सा वेस्ट, पूरा वेस्ट नहीं, हल्का सा वेस्ट, ठीक है। तो गुज्जर प्रतिहार किंगडम के गिरने के बाद जो राजपूत थे पूरे के पूरे नॉर्दर्न इंडिया में, they had broken up into various factions, आपस में लड़ रहे थे, तू तू मैं इनके बीच में चल रही थी, but he united the various factions. Rana Sanga के ऊपर क्रेडिट जाता है, ही united these various warring groups, warring groups मतलब जो आपस में लड़ रहे हैं, जिनके बीच में तू तू मैं मैं चल रही है, अंडर his able leadership, क्योंकि इसको ये लगा था कि हमारा फायदा लिया जा सकता है। गुज्जर प्रतिहार किंगडम आपको पता है उसका डिसइंटीग्रेशन हुआ था, तो बड़ी सारी राजपूत स्टेट जो हैं, जो राजपूताना स्टेट्स हैं, रीजन्स हैं, वो क्रिएट हुए थे, है ना। तो after first consolidating his power at Mewar, Rana Sanga जो है, he moved his army against the internally troubled re-, re-, uh, neighboring kingdom of Malwa, as during this period Malwa was disintegrating. जो रूलर था मालवा का, महमूद टू, ठीक है, वो इसको लेकर काफी ज्यादा कॉशियस था अपने दुश्मन को, जिसका नाम था राजपूत, अ, रूलर वजीर मेदिनी राय, इसकी पावर को लेकर। So he sought assistance from both Sultan Ibrahim Lodi of Delhi and Bahadur Shah of Gujarat. जो मेदिनी राय था उसने राणा संग से रिक्वेस्ट करी कि तुम मेरी मदद करो, तो joined by Rajput rebels from within Malwa, जो राणा संग की जो ट्रूप्स थी from Mewar, they not only defeated Malwa's army but also their supporting troops from Delhi. तो मालवा जो है it fell under Rana's military power and his chivalry was reflected when he treated Sultan Mahmud with generosity and restored his kingdom even when he was defeated and taken as prisoner by Rana. लेकिन उसको जान से मारा नहीं सुल्तान महमूद को, आ, और उसको, आ, दोबारा से जो उसका किंगडम था उस पर रीइंस्टॉल कर दिया गया। He also defeated the Delhi Sultan Ibrahim Lodi. देख रहे हो कितना पावरफुल रूलर है ये। इब्राहिम लोदी को भी इसने हरा दिया 1518 सी में एट घटोली। और आपको पता है ना, फिर वो इब्राहिम लोदी का ही कमांडर था जिसने किसको इनवाइट करा था भारत के अंदर, जल्दी बताओ किसको इनवाइट करा गया था कि इब्राहिम लोदी वीक है, उसकी सेना में से ही किसी ने इनवाइट करा था इब्राहिम लोदी के खिलाफ लड़ने के लिए। कौन था वो पर्सन, मतलब आया कौन इब्राहिम लोदी से लड़ने, ये तो बता दो यार, कौन आया था इब्राहिम लोदी से लड़ने? शाइनी, आशिमा, नहीं पता। मैं श्रेयन से ये पूछ रहा हूं कि इब्राहिम लोदी यहां पर इससे हार गया, इब्राहिम लोदी वीक था, इसका खुद का एक मिलिट्री कमांडर था ना जिसने इनवाइट करा था एक पर्सन को बाहर से इब्राहिम लोदी से लड़ने के लिए, तो मैं कह रहा हूं वो कौन आया था बाहर से इब्राहिम लोदी से लड़ने, लड़ने?
कौन आया था? बाबर को नहीं जानते हो तुम लोग यार, कैसी कैसी बातें करते हो? बाबर को नहीं, बाबर का नहीं जानते हो? बाबर और इब्राहिम लोदी का युद्ध हुआ था कि नहीं हुआ था? लास्ट लोदी रूलर यही था कि नहीं था, बताओ, हाँ कि ना? ठीक है, क्या हो गया यार? <laughs> ठीक है, तो एट घटोली नियर ग्वालियर, घटोली ग्वालियर में है, ये हमने प्रीवियस चैप्टर में भी पढ़ा था इसका नाम, ग्वालियर का, ग्वालियर के पास की मतलब जो जगह है घटोली। तो लोदी जो है, इब्राहिम लोदी की बात हो रही है, ही reportedly stunned by his Rajput aggression. किसके? यहां पर बात हो रही है राणा संग से डरा हुआ था काफी ज्यादा। He moved against Rana Sang's army in 1590 C, लेकिन फिर से इसको शिकस्त, हार का सामना करना पड़ता है धौलपुर में। Lodi thus fought Sanga repeatedly only to be defeated each time, हर बार वो उससे हारता है, losing much of his land in Rajputana while the boundaries of Rana Sanga's military influence came to extend within the striking distance of Agra. Agra तक उसकी फोर्सेस पहुंच चुकी थी। और इब्राहिम लोदी था तो एक्चुअली दिल्ली का सुल्तान ही ना, दिल्ली सल्तनत का एक प्रमुख रूलर था, मेन रूलर था। आगरा तक उसका वर्चस्व जो था वो कायम था, लेकिन वहां पर राजपूताना एम्पायर को एक्सटेंड करते हुए जो राणा संग है उसने विजय प्राप्त कर ली थी। तभी तो इब्राहिम लोदी की इसी वीकनेस को तो देखते हुए बुलाया जाता है। तो देखो, according to some legends it was on the invitation of Rana Sanga that Babur invaded India in 1526। याद आया प्रीवियस चैप्टर के अंदर पढ़ा था हमने, लास्ट यही लाइन पढ़ी थी इब्राहिम लोदी के बारे में। ठीक है, राणा संग इसको खुद बुलाता है। But just after a year Rana Sanga fought against Babur in the famous battle of Khanwa near Fatehpur Sikri. ये आगरा से 40 किलोमीटर दूर है ये जगह, ठीक है, फतेहपुर सिकरी 1527 सी में जो राजपूत फोर्सेस थी राणा संग की, ठीक है, supplemented by the contingents of Hasan Khan Mewati and Afghan Mahmud Lodi and Raja Medini Rai of Alwar, इन सबने मिलकर बाबर के अगेंस्ट लड़ा था। ठीक है, अभी देख रहे हो ये पहले राणा संग के अगेंस्ट थे यहाँ पर जब ये अलायंस बना, लेकिन इन सबने मिलकर फिर बाबर के अगेंस्ट लड़ा। The battle which lasted for not more than 10 hours, it was bitterly contested and became an exceedingly brutal affair. किसने किसको हरा दिया 10 घंटों के अंदर? कौन जीता? बाबर की फोर्सेस जीत गई। ठीक है, बाबर एंड बाबर ने लोधी को, वेरी गुड, ठीक है। तो battle which lasted for not more than ten hours and इसके अंदर बाबर की फोर्स जीत गई। At a critical moment of battle the defection of Silhadi and his contingent cause a split in the Rajput forces. मतलब इसने गद्दारी करी, याद है बैटल ऑफ प्लासे में भी गद्दारी होती है, इसलिए हम लोग कहते हैं battle of Plassey was never fought, पता ही वाली बात, उसमें भी गद्दारी होती है, ठीक है। सेम गद्दारी बिल्कुल सेम डिट्टो तरीके से सिलहदी ने दिखाई। तो Rana Sanga while trying to rebuild his front, इसको चोट लगी काफी ज्यादा और वो बेहोशी की हालत में अपने घोड़े से गिर जाता है। Rajput army through their leader was dead and fled in the disorder, thus allowing the Mughals to win. तो राणा संग जो है आ, इसको मतलब आराम से बैटलफील्ड से आ, निकाल कर लाया जा लाया गया safely by the Rathore contingent from Marwar. Unwillingly to admit defeat, he set out once more to rebuild his military and renew warfare with Babur. जैसे ही ठीक हुआ और इसने कसम खाई not to set foot in the Chittor hill जब तक बाबर को ये हरा नहीं देता है। 1528 में दोबारा दो साल के बाद, लगभग एक साल के बाद, एक से डेढ़ साल के बाद 1527 में, फिर उसके बाद 1528 में दोबारा ही again fought Babur at the battle of Chanderi. और चंदेरी कहां पर है? मध्य प्रदेश के अंदर। इससे पहले दोनों की लड़ाई कहां पर हुई? बैटल ऑफ खनवा। बेहोशी की हालत में घोड़े से गिर गया था और इसको इसकी फोर्सेस जो थी वो मतलब मारवाड़ रीजन में ले आई थी सेफली। तो ही fought Babur at battle of Chanderi Medini Rai की अटैक हेल्प करने के लिए, who was attacked by Babur. But Kalpi में ये बीमार पड़ जाता है फिर से और अपने कैंप में ही इसकी मृत्यु हो जाती है बीमारी की वजह से। ऐसा माना जाता है, हिस्टोरियंस के द्वारा ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि ये बीमार नहीं हुआ था, इसी को इसको आ, इसी के नोबल्स ने जहर दे दिया था। Who thought that his renewal of war with Babur was suicidal, कि वैसे भी इसे मरना ही है रणभूमि में और फिर राजपुताना किंगडम की जो शान है, आन बान जो शान है, वो मिट्टी के हवाले हो जाएगी, इससे बेटर है कि इसको जहर देकर मार दिया जाए। लेकिन ऐसा हिस्टोरियन का एक ग्रुप कहता है। अब ये कितनी सही चीज है, कितनी गलत चीज है, ये कोई नहीं बता सकता। ओके, तो it is important to know that poet, saint and passionate devotee of Lord Krishna, the legendary Mirabai, Mirabai Krishna भक्ति में लीन थी। हम इनके बारे में पढ़ेंगे भी, भक्ति सूफी मूवमेंट वाला जो हमारा चैप्टर आएगा, I think वो चैप्टर नंबर 15 है, हाँ 15 ही है, तो तब हम उसके बारे में पढ़ेंगे। ये जो थी ये बहू थी महाराणा संग की, महाराणा संग की ये बहू थी। She was a daughter in law of Maharana Sanga and Maharana Pratap too belong to his lineage. और महाराणा प्रताप इसी के खानदान से बिलोंग करता है।
और आपको पता है ना, ये छोड़कर चली गई थी अपने पति वगैरह को क्योंकि इसके ऊपर बंदिशें थी, भक्ति नहीं करने दी जाती थी। जोधा के कंटेक्स्ट में भी आपको याद होगा, राजपूत औरतें काफी ज्यादा मनमोहित रहती है कृष्ण भक्ति से, उनकी तरफ ओरिएंटेड रहती है। याद है जब शादी से पहले जोधा ने अकबर को अपने शिविर में बुलाया था तो उन्होंने बोला था शादी करने के लिए हमारी दो मांगे हैं, एक हमें अपना धर्म परिवर्तन करने पर मजबूर नहीं करा जाएगा, तो अकबर कहता है कबूल है। दूसरी चीज, बहुत बड़ी चीज, अकबर अगर टॉलरेंट रूलर नहीं होता, औरंगजेब जैसा होता तो वो जोधा और उसके पिताजी को काट कर रख देता, लेकिन फिर भी अकबर ने जोधा की इस बात को माना कि हिंदू प्रिंसेस हमारे खानदान में आ रही है हमारी बीवी बनकर। तो अकबर कहता है, वो जोधा कहती है उससे कि हम चाहते हैं कि शहंशाह आलम अपने महल में हमारे कृष्ण मंदिर को बनवाने के लिए अनुमति दे, परमिशन दे। और अकबर ये मान लेता है ये वाली बात, और वो कहता भी है कि हमें अच्छा लगा कि बेखौफ निगाहों से, बेखौफ जज्बातों के साथ जोधा बेगम ने जो हमसे जो शब्द कहे, वो कहता है इंशाअल्लाह लफ्ज ब लफ्ज वो पूरे होंगे। और उसके बाद जो उलेमा थे, जो नोबल्स थे अकबर के कोर्ट में, उन्होंने बहुत विरोध करा कि हम शहंशाह आलम, आप एक बात बताइए, हम मुसलमान हैं, हमारा किला एक मुसलमान की शान है, आन बान शान है, आप कैसे उसमें एक हिंदू औरत को ला सकते हैं? आपने उनको बीवी बनाया तो बनाया, चलो ये तो एक पॉलिटिकल मसला हो सकता है, लेकिन आप मंदिर निर्माण करने की अनुमति दे रहे हैं जोधा बेगम को, ये लाजमी नहीं है, ये सही नहीं है। लेकिन अकबर, आप जानते हो, he was a patron who supported the या invented the Deen Ilahi system, amalgamation of all the major religions of that time. Shreya याद है वो वेटिकन सिटी से बहुत सारे प्रीस्ट को, पोप्स को बुलाता भी था चर्चा करने के लिए धार्मिक मुद्दों पर। और ये वाला ये वाला सिलसिला थोड़ा सा, ज्यादा नहीं, 25%, 10% हुमायूं ने भी जारी रखा था। अकबर का वो सिस्टम हालांकि फेल हो गया था दीन इलाही, लेकिन फिर भी मेजर धार्मिक गुरु को धार्मिक गुरुओं को वो बुलाता था ताकि उनसे डिबेट्स एंड डिस्कशंस करी जाए। और वो इस कंक्लूजन पर पहुंचा था आशिमा अपने जीवन काल में कि सारे के सारे धर्म एक ही बात करते हैं, बस सबकी वेशभूषा, सबकी परिभाषा अलग है, लेकिन सबकी सीख, सबकी जड़, सबका गोल एक ही है, भगवान को पाने का रास्ता एक ही है, सॉरी भगवान तक जाने की मंजिल एक है, रास्ते पर सबके अलग अलग है।
ये था कोर दीन इलाही का, लेकिन दीन इलाही पॉपुलर नहीं बन सका था because of the orthodox element that were prevalent that were prevalent at that time. मध्यकालीन भारत के अंदर जो पुरानी बारबेरिक ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग रखने वाले जो लोग थे वो अकबर की थिंकिंग से मैच नहीं कर सकते थे। That is why, that is a prominent reason that Deen Ilahi system, although it was started by Akbar on a very fruitful line and with very positive intention, but वो सक्सेसफुल, वो सक्सेसफुल नहीं हो सका। अकबर को इस इनिशिएटिव में सक्सेस नहीं मिल सकी। तो हमने ये सारे के सारे जो रीजनल किंगडम्स की जो कहानी थी वेस्टर्न इंडिया के अंदर, इसको खत्म करा, गुजरात, मालवा एंड मेवाड़ रीजन को। लास्ट टाइम आपने दो तीन चैप्टर्स पहले कश्मीर की हिस्ट्री को देखा था through the eyes of Kalhana, Kalhana की बुक राजतरंगिणी। हम फिर से यहां पर नॉर्दर्न इंडिया की बात करेंगे कि कश्मीर के हालात क्या थे। अगेन हमें रिलाई करना पड़ेगा कल्हान की बुक राजतरंगिणी पर। तो इस डिस्कशन में दोस्तों फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion. Kashmir की हिस्ट्री को देखेंगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much.